आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ स्ट्रीट स्टाइल चिकन मोमोज की रेसिपी और साथ ही में बनाएंगे बहुत ही टेस्टी मोमो के साथ खाने वाली लाल चटनी। वीडियो फुल वॉच करिएगा फ्रेंड्स, बहुत ही सिंपल रेसिपी है, बनाना बहुत आसान है और खाने में इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग लगता है।
तो फिर देरी किस बात की, चलिए फटाफट से मिलके बनाते हैं इस मज़ेदार सी रेसिपी को।
तो स्ट्रीट स्टाइल चिकन मोमो बनाने के लिए सबसे पहले हम आटा लगा लेंगे। इसके लिए मैंने एक बाउल में ले लिया है डेढ़ कप मैदा, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और फिर इसमें डाल देंगे एक चम्मच तेल। इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे, यानी हाथों के हेल्प से इस तरीके से मसलते हुए आटे में नमक और तेल को अच्छे से मिला लेंगे। अब हम इसमें पानी डालेंगे, तो इस तरीके से थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे और आटे को गूँथ लेंगे। यानी हमें इस तरीके से देखिए आटे को अच्छे से मसलते हुए गूँथ लेना है और इसका हमें थोड़ा सा टाइट आटा लगाना है, यानी कि जैसे हम रोटी बनाते हैं ना, एकदम नरम मुलायम आटा नहीं लगाना है, थोड़ा सा टाइट रहेगा। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, आटे को मैंने गूँथ लिया है। अब हम इसे क्या करेंगे, ऐसे हाथों से मसलते हुए चिकना कर लेंगे, जिससे कि आटा हमारा बहुत ही बढ़िया स्मूथ हो जाए। तो ऐसे कम से कम एक से डेढ़ मिनट तक हाथों से मसल लीजिएगा आटा को गूँथने के बाद, जिससे कि आटा हमारा बहुत ही अच्छा मुलायम हो जाए। तो लीजिए फ्रेंड्स, आटे को मैंने कम से कम एक से डेढ़ मिनट तक मसल लिया है। अब हम क्या करेंगे, इसे ढक करके दस मिनट रेस्ट के लिए रखेंगे। तब तक फटाफट इसके लिए स्टफिंग बना लेते हैं। इसके लिए सबसे पहले एक बाउल में ले लेंगे चिकन कीमा। तो मैंने यहाँ पे एक सौ ग्राम चिकन कीमा लिया है। साथ ही में डाल देंगे एक प्याज बारीक कटा हुआ। तो मैंने एक बड़े साइज़ के प्याज को फाइन चॉप करके लिया है। फिर इसमें डाल देंगे लहसुन, अदरक, हरी मिर्च और हरा धनिया। तो मैंने यहाँ पे दो से तीन लहसुन के कलियों को भी फाइन चॉप कर लिया है, एक इंच अदरक को भी फाइन चॉप कर लिया है, तीन से चार हरी मिर्च को एकदम बारीक टुकड़ों में काट कर लिया है और दो चम्मच मैंने बारीक कटा हुआ फ्रेश हरा धनिया लिया है। फिर इसमें डाल देंगे एक चम्मच डार्क सोया सॉस और फिर इसमें डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ऐसे हाथों के हेल्प से अच्छे से मसलते हुए सारी चीज़ों को मिला लीजिएगा, जैसे कि ये सारी चीज़ों का मिश्रण है ना एकदम परफेक्ट हो, मतलब अच्छे से इसे हमें मिलाना है ऐसे हाथों से मसलते हुए। तो यहाँ पे एक से डेढ़ मिनट तक मैंने इस मिश्रण को मिक्स कर लिया है और आप देख सकते हैं हमारा ये स्टफिंग बनके रेडी है। चलिए हम फटाफट से आटा को भी चेक कर लेते हैं। तो इधर आटे को भी रेस्ट के लिए रखे हुए दस मिनट हो गए हैं। अब हम क्या करेंगे, थोड़ा सा हाथों पर तेल लगाएंगे और इसे इस तरीके से चिकना कर लेंगे, जिससे कि आटा हमारा बहुत ही बढ़िया स्मूथ हो जाए। मतलब जितना स्मूथ आटा हमारा रहेगा उतना ही ज़्यादा अमेजिंग हमारी ये मोमोज बनकर तैयार होंगे। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, आटे को मैंने चिकना कर लिया। अब हम क्या करेंगे, इसमें से थोड़ा सा पोर्शन तोड़ेंगे और ऐसे हथेलियों से मलते हुए इसको पेड़ा का शेप देंगे ऐसे। ये देखिए एकदम छोटा सा। अब हम इस पर सूखा आटा लगाएंगे और ऐसे चकले पर रख करके इसे रोल कर लेंगे। तो इसे हमें पूरी से थोड़ा सा छोटा रखना है और इसको हमें पूरी जैसा मोटा नहीं रखना है, एकदम ट्रांसलूसेंट रखना है। ये देखिए, तो ये हमारा एक सीट बन के रेडी है। चलिए अब हम इसमें स्टफिंग रखते हैं। तो इसके सेंटर में एक चम्मच चिकन वाले स्टफिंग को रखेंगे और अब हम क्या करेंगे, इसको मोमो का शेप देंगे। तो ऐसे इस तरीके से देखिए इसका प्लेट बनाते जाइए, ऐसे उठाते जाइए और एक जगह पर ला करके रखते जाइए। तो ये अपने आप से पोटली का शेप बन जाएगा। लास्ट में हम इस तरीके से दबाते हुए इसे चिपका लेंगे। ये देखिए, तो ये हमारा एक मोमो बन के रेडी है। इसी तरीके से एक और मैं आपको बनाकर दिखा देती हूँ। गूथे हुए आटे में से थोड़ा सा पोर्शन तोड़ करके हथेलियों से इस तरीके से चिकना करके पेड़ा बना लीजिए। फिर इस पेड़े पर सूखा आटा लगा करके इसको रोल कर लीजिए। इसे बिल्कुल ट्रांसलूसेंट रोल करना है, यानी कि पूरी जैसे मोटा नहीं रखना है, एकदम ट्रांसलूसेंट सीट बनाना है इसका। ऐसे, ये देखिए। अब इसके सेंटर में स्टफिंग रखेंगे तो चम्मच के हेल्प से चिकन वाला स्टफिंग उठाइए एक चम्मच और इसके सेंटर में ऐसे रख दीजिए। अब मोमो वाला सीट इस तरीके से उठाइए और ऐसे प्लेट बनाते जाइए। लास्ट में अपने आप से पोटली का शेप बन जाएगा। अब इस तरीके से जो एंड वाला पार्ट है पकड़ते हुए इसको घुमाते हुए चिपका लीजिए। ये देखिए, तो मोमो का ये वाला शेप मुझे बहुत अच्छा लगता है, बिल्कुल पोटली जैसा लगता है। वैसे आप कोई भी शेप बना सकते हैं, मोमो के कई सारे शेप होते हैं, तो आपको जो शेप पसंद आए बना सकते हैं, पर मुझे ये वाला शेप बहुत अच्छा लगता है। ये देखिए, तो यहाँ पे मैंने सारे मोमोज को बनाकर रेडी कर लिए हैं। चलिए अब हम चलते हैं इसे स्टीम करने के प्रोसेस में। तो इसे स्टीम करने के लिए मैं किसी स्टीमर का यूज नहीं कर रही हूँ, क्योंकि जिसके पास स्टीमर नहीं होता है तो उनको मोमो बनाने में दिक्कत होती है, इसलिए मैं आज आपको बिना स्टीमर का स्टीम करना बताऊँगी। इसके लिए मैंने एक कढ़ाई में दो गिलास पानी गर्म कर लिया है। अब मैं इसके ऊपर रखूँगी दूध वाली जाली। तो इस पर मैं थोड़ा सा तेल लगा ले रही हूँ जिससे कि मोमो चिपके ना। अगर आपके पास दूध वाली जाली ना हो तो कोई भी छेद वाली बर्तन ले सकते हैं जिसमें आप मोमो आराम से स्टीम कर सकें। अब इस तरीके से इस पर एक एक कर कर मोमोज अरेंज कर देंगे। अब इसे ढक करके मीडियम फ्लेम पर 25 से 30 मिनट पकने देंगे। जी हाँ फ्रेंड्स, मोमोज को पकने में टाइम लगता है, इसलिए इसे 25 से 30 मिनट तक ज़रूर से पकने दें, नहीं तो मोमोज का जो स्किन है कच्चा रह जाएगा। तो जब तक मोमोज हमारा स्टीम हो रहा है तब तक फटाफट हम क्या करते हैं, लाल वाली चटनी बना लेते हैं जो मोमोज के साथ खाई जाती है। इसके लिए मैंने एक बर्तन में एक गिलास पानी ले लिया है, उसमें मैंने छः से सात लाल वाली सूखी मिर्च डाला है और फिर इसमें डाल देंगे टमाटर। तो मैंने यहाँ पे दो मीडियम साइज का टमाटर लिया है, इसे मैंने पहले ही अच्छे से धो करके रख लिया है। अब मैं देखिए इसमें इस तरीके से कट लगाकर इसमें डाल दे रही हूँ। ऐसा करने से टमाटर अंदर तक फटाफट से कुक हो जाएंगे, बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा। तो गैस के एक तरफ मैं यहाँ पे चटनी रख दी हूँ उबलने के लिए और दूसरी तरफ हमारा मोमो पक रहा है, यानी कि स्टीम हो रहा है। तो इसे मैंने 10 मिनट तक मीडियम फ्लेम पर उबाला है और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, टमाटर का स्किन पूरी तरह से अलग हो गया है। तो अब हम गैस का फ्लेम बंद करके इसे छान कर ठंडा कर लेंगे। तो यहाँ पे टमाटर बिल्कुल अच्छे से ठंडा हो गया है, तो इसका स्किन इस तरीके से हटा लेंगे क्योंकि ये हमारे हेल्थ के लिए बहुत ही ज़्यादा नुकसानदेह है। तो यहाँ पे मैंने टमाटर का स्किन छील कर हटा लिया है। अब हम क्या करेंगे, इसे मिक्सर जार में डाल देंगे, साथ ही में दो छीली हुई लहसुन की कलियां डाल देंगे और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे। अब हम इसको पीस लेंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, मैंने इसको पीस लिया है। अब आप सबसे पहले इसका टेक्सचर देख लीजिए। इसे हमें ज़्यादा महीन नहीं पीसना है, इस तरीके से थोड़ा सा दरदरा रखना है क्योंकि मोमोज के साथ खाए जाने वाली चटनी थोड़ी सी दरदरी रहती है।
तो लीजिए फ्रेंड्स, तैयार है हमारी मोमोज के साथ खाने वाली लाल चटनी, सुपर डुपर डिलीशियस, बहुत ही ज़्यादा चटपटी चटकारेदार। तो देखिए ना, इसे बनाना कितना आसान है। चलिए अभी इसे साइड में रखते हैं और मोमोज को भी चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, 25 से 30 मिनट हो गए मुझे मोमोज को स्टीम करते हुए और ये बहुत ही अच्छे से कुक हो गया है। तो अब हम इसे गर्मा गर्म सर्व करेंगे। तो देखिए ना फ्रेंड्स, इसे बनाना कितना आसान है और खाने में इसका टेस्ट सुपर डुपर डिलीशियस लगता है। तो इस तीखी वाली लाल चटनी के साथ इसे सर्व करिए फ्रेंड्स, खाकर आपका मन खुश हो जाएगा। अब मैं तोड़ करके इसके अंदर का टेक्सचर दिखा देती हूँ। ये देखिए, देख रहे हैं कितने बढ़िया से अंदर का स्टफिंग कुक हो गए हैं और मोमोज भी बहुत ही अच्छे से कुक हो गए हैं, यानी ऊपर का स्किन भी बहुत ही अच्छे से कुक हो गया है। तो इस तरीके से स्ट्रीट स्टाइल मोमोज घर पर ही बनाएं, खाएं, एंजॉय करें। रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में ऐसी ही सुपर डुपर डिलीशियस एक अमेजिंग रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.